किसन भाईयों स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में तो आज की इस वीडियो में किसन भाईयों हम बात करेंगे गन्ने की टॉप पाँच विराटियों के बारे में जो किसन भाईयों हाल फिलाल में ही रली जो ही है यह जो पांचों गन्ना विराटियां हैं जो कि किसान भाईयो उत्तर भारत में एक किसान भाईयो या तो समाने विराटी के रूप में या फिर अरली विराटी के रूप में पास है यानि कि यह जो विराटियां है वो यूपी, हर्याना, पंजाब, उत्राखंड इन सब राज ना देख सकते हैं कि काफी अच्छी मुटाई का गन्या रहता है लंबाई के कर बात करने के संव एयो तो जैसा कि आप जानते हैं कि पई जो पीबी की जो विराइटी निकी लंबाई आपको बहुत अच्छी देखने को मिलती है उसी परकार की किसन भाई और हरे भरे अगॉल जो है आपको इसके देखने को मिल रहे होगे और इसके अगर लीप शेप के बात करें के समझे इस पे आपको हलका सा गुलाबी या बेंगनी कलर से आपको देखने को मिल जाएगा लीप शेप पे आपको कांटे जो है वो देखने को नहीं मिलते हैं गन्य की मुटाई आप दे कोई भी सीरियस रोग जो है वो देखने को नहीं मिलता है विर्याटी जो है काफी अच्छी अवी तक इसकी परफॉर्मस जो है चल रही है और यह जो विर्याटी किसान भईयों लगा सकते हैं काफी अबहतर किसान भईयों रियल्ड जो है इसका आपको देखने को वो मिलेगा और अब बात करते हैं किसान भईयों अगली गना विर्याटी के बारे में जो किये किसान भईयों करनाल द्वारा पास CO 17-018 गना वरैटी यह जो गना वरैटी है किसनवियों यह समान वरैटी के रूप में हर्याना हो गया, पंजाब है, उत्राखंड है और पच्छम यूपी और मद्ध यूपी में किसनवियों यह पास है और अगर इसकी मुटाई की बात करने किसनवियों तो काफी अच्छी आप देख सकते हैं मुटाई आ रही है, काफी लेड बॉआई होने के बावजूद भी काफी बढ़िया मुटाई जो है किसनवियों इसकी आपको देख सकते हैं कि देखने को मिल रहे होगी, काफी मुटे-मुटे पान्स साथ गन्नो का वो ब्यात इसमें देखने को मिल जाता है हर कलनो की जो मुटाई है, हर ब्यात की जो मुटाई है वो काफी अच्छी आपको देखने को मिल रहे होगी रोगों के बात करें किसनवियों तो फिलाल जो है कोई गंभीर रोग जो है वो देखने को नहीं मिलता है नहीं विर्याटी है काफी अच्छा रियाल जो है किसन भाईयो इसका देखने को मिलता है वैसे भी किसन भी अगर बात करें समाने विर्याटी की तो समाने विर्याटी का जो रियाल्ट है वो बहुत ही बहतरी इन देखन को मिलता है उनकी लंबाई मुटाई और रोगों की जो समस्या है वो काफी कम जो है वो समाने विर्याटियों में अक्सर जो है देखने को मिलती है तो उसी परकार की विर्याटी किसानवयों ये भी देखने को मिलती है कि हाला कि समाने विर्याटी है लेकिन गन्नी की जो मुट आई है और लंबाई और ग्रोथ जो है वो काफी अभी तक बढ़िया किसानवायो चलती हुई नजर आ रही है इन सब खाष्टों के चलते हैं किसानवायो यह जो विरैटी है वो आपके लिए बुआई का एक अच्छा विकल्ब किसानवायो हो सकती है और अब बात करते हैं किसानवायो जो नंबर तीन पर ग्रना विरैटी है उसके बारे में जो कि क्षानवियो करनाल की ही CLO 16-03 गन्ना विरेटी जो कि क्षानवियो एक समान विरेटी के रूप में किसानवियो पास की गई है और अगर इसकी बात करें कि एक इनकी नरज्ज्यु में पास है तो क्षानवियो यह जो विरेटी है वो हरियाना पंजाब उत्राखंड और पूरवी यूपी और मद्ध यूपी में किसानवयो समान वेराटी के रूप में इसको पास किया गया है गन्य का अभी तक का रिजल जिक सानवयो काफी अच्छा देखने को मिल रहा है आप इसकी मुटाई देख सकते हैं किसानवयो की काफी अच्छी मुटाई जो है इस वेराटी की भी देखने को मिलती है काफी टिलरिंग अगर बात करें तो वो भी काफी अच्छी है और हलका सा किसानवयो इसका जो कलर है वो आपको हरापन जो है देखने को मिलता है और पूरी की अगर बात करें तो हलकी सी जिक जाक पूरी जो है इसकी वो चलती है और अभी तक देख सकते हैं कि टिलर काफी अच्छे हैं जाद पांग कम से कम साथा टिलर होने के बावजूद भी है टिलर की जो मुटाई है किसन भी वो काफी अच्छी आती है आँक इसकी किसानबायो आप देख सकते हैं कि बैठी सी चिप्टी सी आँक जो है वो देखने को मिलती है मुटाई काफी जबरदास्त है मुटाई आप देख सकते हैं कि काफी बढ़िया मुटाई अभी तक इसकी आ रही है और अगर टिलर की बात करें तो लगबर जो है सिंगल बड़ से हमने इसकी प्लांटिंग की थी तो लगबर दस से बारा टिलर जो भी किसन भईयो इसमें कहीं कहीं देखने को मिल रहे हैं और कोई विशेज प्रकार के काटे वगारा जो है पती या फिर लीप शेप पे देखने को नहीं मिलते हैं तो समाने विराटी के रूप में ये पास है बहुत अच्छा विकल्प किसानवायो आपके लिए इस सेजर में बवाई के लिए या अगले सेजर में हो सकता है तो कि ब जिसको की किसानवायो शाहांपूर शौस अंस्थान के दरा विक्सित किया गया था करने का अभी तक का अगर लंबाई की बात करें तो लगम जो है साथ फ़िट की लंबाई हो चुकी है अलाकि अपरियल के स्की पलांटिंग लगम 15 परियल को इसकी बौई की गई थी और अ किसान भायो आपको इसका गौला नजर आता होगा और अगर गन्य की किसान भायो मुटाई की अगर बात की जाए तो गन्य की मुटाई है वो भी किसान भायो काफी आपको अच्छी नजर आ रही होगी देख सकते हैं कि काफी बढ़िया मुटाई लिए इसका गन्या जो है वो लेट बवाई है उसके बावजूद भी चार से पांच टिलर जो हैं सिंगल बड़ से बोएगे गन्य में आपको देखने को असानी से मिल जाते हैं तो ठेदरिंग के लिहाद से भी काफी अच्छा अभी तक इसका रिजाल जो है वो देखने को मिल रहा है वहीं किसनवियो आपको हलका सा काले कदर में किसनवियो गन्य नजर आएगा और जहां से आप ताजी पत्ती उतारेंगे वहां से आपको सफेद और हलका सा ब्लैक कलर में किसनवियो देखने को मिलता है उपर आपको हलकी सी वैक्स जो है वो देखने को मिल जाती है आँक की बात करें तो किस किसान बैयो तो फिलाल जो है इसमें कोई भी सीरियस रोग देखने को नहीं मिलता है हलका सा किसान बैयो इसमें पोका बॉइंग रोग हमें देखने को जरूर मुला था उसके लिए हमने एक बार पंगी साइड का किसान बैयो इस्तेमाल किया था उसके बाद देख सकते हैं कि गन्ने की जो गुरोथ है गन्ने का जो कलर है वो काफी अच्छा किसान भाईयो आपको नजर आ रहा होगा तो यह जो विर reflection भाईयो वो अरली विरियाटी के रूप में किसानों के लिए आगले आने वाले एक दो सालों में बहुती अच्छा विकलब जो है वो हो सकती है और नमबर एक पे जो गन्दा विराइटी एक किसनवाईओ वो है किसनवाईओ कोलक 16202 गन्दा विराइटी जो किसनवाईओ अरली विराइटी के रूप में यूपी, हरयाना, पंजाब और उत्राखंड में एक किसनवाईओ पास है जो है आपको वो नजर आ रहा होगा काफी अच्छा किसनवाईओ अपी तक इसका रियाड़ देखने को मिज़र आ है, हरे भरे अगौले है बिल्कुल इस विराइटी के, वहीं किसनवाईओ अगर बात करें गन्ने की मुटाई की, तो किसनवाईओ गन्नी देख सकते हैं काफी अच्छी तिलरिंग लिए हुए है गन्ना है, हर गन्नी की जो मुटाई है वो लगबग एक समाने काफी बढ़िया मुटाई जो है आपको हर गन्नी की किसनवाईओ कम से कम 5-7 गन्ने इसमें देखने को मिल रहे होंगे सिंगल बड़ से गन्ने की जो मुटाई है काफी बढ़िया जो है, काफी अच्छी जो है चलती हुई अभी तक नजर आ रही है देख सकते हैं कि जहां से पती किसनवाईओ पहले से उतरी है, वहाँ पे आपको हलका सा बेंगनी या लाल कलर में एक गन्ना देखने को मिलता है पती का साइज जो है, वहाँ अच्छा किसनवाईओ नजर रहा है पुखी किसनवाईओ जो पहले हैं तो पती का साइज आ कलर होहगा उतनी ही अच्छी गरोब गन्ने कि चलती है और अभी तक गरात करएं किसनवाईओ उ इस कि इस दित्की तो किसंवयों फिलाल कोई भी सीरियस रोग देखने को नहीं मिला है हलका सा टॉप बोर और हलकी सी इसमें पोका बोईंग की शिकायत आपको देखने को मिलेगी उसके लिए किसंवयों एक बार जो है इसमें फंगी सैड और एक बार कितना चाका इस्तमाल किया तवी किसान वाईयो तक देख सकते हैं कि गन्य जो ग्रोथ है वो काफ़ी बढ़िया किसानवाईयो चल रही है तो इस जो यह जो गन्य विरैटी है यह भी किसानवाईयो और ली विरैटी के रूप में इस किसानों के लिए एक बहुत ऑच्छा ईचा विकल्ब किसानवाईयो हो सकती है तो ये थी किसानवाईयो टॉप पाँच गन्नाव रैडियो के बारे में हमारी समाने जानकारी आशा करते हैं आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो करेगा लाइक चैनल पे नहीं है चैनल को भी करिएगा सब्सक्राइब धन्यवाद कसान भाईयो